नमस्कार दोस्तों मैं रवेंद्र आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल हॉम गार्डन पे दोस्तों और और आज का विचार है सबसे पहले के सोस समझ कर बोलें है जियां दोस्तों हमारी बाणी अमूल है हमारा एक एक सब्ध बहुत ही महत्पूर है तो हम जो भी बात कहें उसे बहुत ही सोस समझ कर कहें आप उसे साधान तरीके से ना लें तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यह एक लुसेड़े का पेड़ है लवेड़ा जिसे इंडियाम बोलते हैं और मुझे तो बड़ा ही प्यारा लगता है इसका फल इसका अचार पड़ता है और बहुत ही स्वाद का होता है वह तो ऐसे ही आज मेरा विचार आया कि क्यों ना उसका एक बॉनसाई बना दिया जाए तो मैं आपको बताओं दोस्तों बॉनसाई पेड़ बनाने के लिए हम जिस पेड़ का चुनाब करें उस पेड़ की जो ब्रदी है वो स्लोली होनी चाहिए उसकी पत्तिया मजबूत होनी चाहिए और उसकी जड़ें अगर बहुत कम हो बॉनसाई के लिए कुछ बेसिक चीजे हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा तमाम यूटूब पर बहुत सारे वीडियो हैं लेकिन मैं थुड़ा सा आपको बताओं कि यह देखिए यह मैं जो बॉनसाई के लिए पिड़ बना के लिए लाया हूं वो है तो इसके लिए चेंज करूंगा और बॉनसाई लगबग चेंज कर देने भी चाहिए एक पॉट में रखने से जो उसकी जड़ें रूट ज्यादा निकलाते हैं उसे जब चेंज करते हैं उसे हम सेट कर सकते हैं फिर यह कोको पीट है और उपर जो आप देखने हैं यह दाना है मारवल का प बॉनसाई पॉदे के लिए ड्रेन मिट्टी चाहिए तो ड्रेन मिट्टी तभी हम पैदा कर पाएंगे बना पाएंगे जाओ उसमें कोको पीटो यह साधान मिट्टी है और मैं आम तोर पर दोस्तों पीली मिट्टी ही यूज करता हूं क्योंकि इसमें गंदगी नहीं होती है दूसी बात यह मजबूती से पेड़ को थामे रखती है हम थोड़ी सी कंकड़ भी लेंगे यह थोड़ा मोटा कंकड़ा है जीरो साइच यह इसलिए लेंगे क्योंकि बॉनसाई में ड्रेनिंग व्योस्ता में अपनी बढ़िया बनानी होती है दोस्तों तो मैंने आपको सामन बता दिया सबसे पहले बेसिक एंग्रिमेंट है यह पौदा जिसे आप लगाना चाहें उसके बाद मिट्टी एक पॉड़ और अगर आपका पौदा आपको पॉड़ में सही डंग से खड़ा करना तो कोछ बायर भी होना चाहिए दोस्त आपके पास तो चलिए तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपना जो पौदा उसे देखना है कि उसका साइज क्या रखना है तो यह देखिए जो फालतू आपको ब्रांच लगनी है उन्हें आप निकाल सकते हैं अभी और कोसस करें कि कुछ पत्तियां उस पर आप छोड़ दें क्योंकि सब्सक्राइब के लिए बहुत जरूरी है वह जहां तक वह आप बड़ी लीफ है जो ब्रांच है उसे आप निकाल देगे यह मेरे कट्रों से नहीं निकाल गई है तो मैं अपना अब यह जो आरी है से यूज़ करता हूं आप भी कर सकते हैं और कोई जरूरी नहीं है कि मैं जैसा ही करूं बैसा ही आप करें यह देखे दोस्तों मैंने अपना जो पौदा वो तयार कर लिया है यह ब्रांच लंबी है लेकिन मुझे बड़ा अच्छी लग रही है मैं ऐसे ऐसे सैट करूंगा तो मैं ऐसे नहीं काट रहा हूं अभी तो यह हमारा पौदा लगाने के तैयार है इसके बाद हम पौट की तैयारी करेंगे तो अच्छे लिए दोस्तों अब आगे की तैयारी करते हैं यह अपने पौट में मैंने कुछ नारियल के जो तुक्रे हैं वह इंच्छेवां पर डाल देता हूं और यह बेसिक चीजह हैं गाडल जो पसंद करते हैं इससे क्या होगा हमारी जो द्रैनिंग जोस्ता है वह बढ़िया रहेगी अब देखिए इसे हमें सेंटर में खड़ा करना इसका बैलेंस ऐसा रखना है कि यह आसानी सेफ खड़ा रहेगे कि इसके बाद दूस्तों क्या करना है कि हमें एक कोको फीट की पर्त लगा लेनी है ज्यादा मोटी पर्त ना लगाएं उसके बाद हमें अपनी जो साथान मिट्टी है उसकी वी एक पर्त जमा देनी है इस पर कि यह साथान मिट्टी की थोड़ी मोटी पर्त लगाएं दोस्तों क्योंकि यह हमारे जो प्लांटर से इस ते रखने में बहुत काम आएगी यह देखिए इसके बाद फिर हम फोड़ा आता जो हमारा यह मोटी वाली बज़री है हम इसे यूज करेंगे और उसके बाद फिर एक परत आपको कोपीट की लगाएं और इस बार मैंने वह अब अबनी जो कोपीटा से पुरा खर्ज कर दिया है आज कि आज कि आज कि आज कि अपनी साधान मिट्टी आप और बॉंसाई पौदे में भी आपको यह द्यान रखना है कि आपका पॉट है वह लगवग इसके सर्फेस तक उपर तक कबर हो जाना चाहिए इससे आपका जो पौधा है वो इस्तर खड़ा रहे हैं इसमें हम अपने पानी भी नाइस के अंदर जाए यह देखिए आपको अपना बैलेंस इसका सेट कर देना है और अगर यह डिस्पैलेंस होता तो आप बायक की साहता से से बांद दी सकते हैं फिलाल यह जो सरल काम था वो हो चुका है दोस्तो पौधा पोट में लगाना एक सरल काम है लेकिन उसके बार उसे ग्रोध कराना उसकी केयर करना बहुत कठीन काम है लेकिन फिर भी हम उसमें थोड़ा सा पानी दूंगा और उसके बार यह तयार हो जाएगा बिल्कुल ग्रोध के तो यह देखें में इसमें पानी दे रहा हूं पानी आप हलकाई दें सुरू में क्योंकि मिट्टी अगर ज्यादा गीली होगी तो फिर आपका यह प्लांट गिर भी सकता है तो दोस्तों यह बहुंसाई प्लांट लगाने की बेसिक कुछ चीजन थी जो मैंने आपको अपने इस वीडियो में बताई है आगे के वीडियो में मैं कुछ और भी आपके लिए बताऊँगा बहुंसाई से संबंदित तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें सेर करें और अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों से कह लीजिए क्योंकि जैविक खेती पर मैं बहुत जल्दी आपके लिए वीडियो लाने वाला हूँ और एर रिंग उस पर भी बहुत जल्दी में आपके लिए वीडियो लाँगा तो तब तक के लिए नमस्कार आपका दिन सुभो धन्यवाद कर दोका कर दोका आपके लियू